हमीरपुर जिला में चुनाप नजदीक हैं जिसको लेकर एच्टूडे न्यूस चैनल द्वारा एक नई पहल शुरू की गई है जिसमें हम आपको दिखाएंगे कि लोगों को किस प्रकार का प्रतिनी दी चाहिए इसी पहल के मदे नजर आज हमने हमीरपुर में कुछ लोगो एक जो है वो स्वच इसका हो और जो अपने काम चल रहे हैं उनको पूरा करें जो काम पैंडिंग पढ़े हुए हैं पहले तो वो उनको पूरा करें जो नेता हमारा ऐसा होना चाहिए कि सबसे मिल जूल कर ले देखिए जी इलेक्शन आने वाले हैं उसमें हमें जो पार्ष पार्षद का काम बनता है कि उस काम को वो निकल वाए उसमें पार्षद का जो है पूरा सहयोग होना चाहिए पार्षद जो है वो आम जनता के साथ मिलनसार होना चाहिए इसमें जो है मतलब अगर कोई भी बंदा जो पार्षद के पास जाता है अपना कोई कारे करवाने के लिए तो पार्षद जो है वो आनाकानी भी करते हैं इसमें जो है आप देखिए जो पार्षद आनाकानी करते थे अब उनका तो बहुत मुश्किल है पर ये नहीं है कि मतलब आने वाले 5 साल तक देखो जी के अब पार्षद चुन लिया गया है आगे हमने काम करना है नहीं कर तो फिर सभी काम करने लगते हैं ऐसा नहीं है। मतलब जब पारशद का चैन हो जाता है तो उसमें जो है पारशद को चाहिए कि जब तक उसको जो सीट मिली हुई है उसका पूरा फाइदा उठाए और जनता का हर काम करें। बस बहुत जल्दी एलेक्शन आने वाले हैं तो हम एक बहुत साप चबी का साप सुथरी चबी का जो पारशद हो वही चाहते हम अपना कीमती वोट उसी को दोंगे जो हमारे इलाके के बारे में सोचे उसका काम करवाए लोगों से मिलने जुनने वाला हो और जो लोगों की सम कोई एसी नहीं चाहिए सब का फूरा काम करें पारशद उसको चिनना जाएगा जो नगर परशद के फूरा अपना बार्डा काम देखे और जिन्दा पावलिक का फूरी करें ऐसा नहीं कि मैं जीत लिया ता आगे हमें देखे नी गरीब गुरु देखे सभी के बराबर है उसको हम परशिब चना जाएगे जो नगर परशा पूरा अपना इमान दायर भर का काम करें उसी को हमाना चुनना चाहिए नंबर शे मैं ऐसा पारजि़ई चाहिए जो साफ सुतरा काम करने वाला हो और उसके बाद स्ठाइं हूं कि हमारे बास समस्था-सूनें और यह आई साफ सुतरा चाहिए यह नहीं कि एक गवार जीती है जी सब्हार हम है कि एक तारजिदी तो वो को साफ सुखते हैं कि पारशिद ऐसा हो जो हर आम जो उनके बाड़ के मेंबर्स होंगे हर किसी बंदे की मदद करें और उनका काम अटका हुआ है तो उसको करवाए महले में पूरी गली में पूरी साफस्पाइड करें बल सारी जी मेरी पारशिद की बनती है और लेवारे लोग किसी बाड़ के हैं वो लोग उनसे फाइदा ले सकें